नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने सुना दिया है अहम फैसला, एक ही राज्य में लिया जा सकता है आरक्षण का लाभ। सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण के मामले में अहम फैसला सुनाते हुए कहा है कि राज्य बंटवारे के बाद आरक्षित श्रेणी में आने वाले व्यक्ति दोनों में से किसी भी राज्य में आरक्षण का लाभ का दावा एक ही राज्य के लिए कर सकते हैं, लेकिन वह दोनों राज्यों में आरक्षण का दावा नहीं कर सकते। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण के मामले में अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि राज्य बंटवारे के बाद आरक्षित श्रेणी में आने वाले व्यक्ति दोनों में से किसी भी राज्य में आरक्षण के लाभ का दावा कर सकता है, लेकिन वह दोनों राज्यों में आरक्षण का दावा नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड के मामले में यह फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड हाई कोर्ट का 24 फरवरी 2020 का फैसला रद्द कर दिया है। जस्टिस यू यू ललित और जस्टिस अजय की पीठ ने हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती देने की विभिन्न याचिकाओं का निपटारा करते हुए यह फैसला सुनाया है। कोर्ट ने संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत प्राप्त विशेष शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए झारखंड की राज्य प्रशासनिक सेवा परीक्षा का पास करने वाले के बावजूद नियुक्ति पाने वाले पंकज कुमार की याचिका स्वीकार की है और आदेश दिया है कि पंकज कुमार 2007 में निकले विज्ञापन संख्या 11 के मुताबिक तीसरी संयुक्त सिविल सर्विस परीक्षा 2008 में चयन और परीक्षण के साथ नियुक्ति पाने के अधिकारी हैं, उनकी नियुक्ति की जाए। इसके साथ ही कोर्ट ने झारखंड के उन 15 सिपाहियों की भी नौकरी भी बहाल करने का आदेश दे दिया जिन्हें करीब 3 साल नौकरी करने के बाद निकाल दिया गया था। दोनों ही मामलों में बिहार बंटवारे के बाद बने झारखंड में आरक्षण के लाभ को विवाद शामिल किया गया है। वर्ष 2000 में बिहार राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया गया था, एक राज्य बिहार और दूसरा झारखंड बनाया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले पर कहा है कि जो कर्मचारी एससी एसटी वर्ग के हैं उनकी जाति और जनजाति संविधान के आदेश 1950 व बिहार अनु पुनर्गठन अधिनियम 2000 की धारा 23 और 24 के तहत अनुसूचित है। जो लोग ओबीसी वर्ग के हैं उनके लिए अलग से ओबीसी वर्ग की नोटिफिकेशन निकाली जाती है, उनके उन्हीं में आरक्षण का लाभ मिलेगा। उन्हें आरक्षण के हित बिहार पुनर्गठन अधिनियम 2000।
की धारा तिहत्तर के तहत संरक्षित रहेंगे। कोर्ट ने कहा है कि इस अधिकार का दावा सरकारी नौकरी में ही किया जा सकता है। आरक्षित वर्ग में आने वाले व्यक्ति दो में से किसी भी राज्य, चाहे बिहार हो या झारखंड हो, का आरक्षण का लाभ पाने का हकदार है, लेकिन वह दोनों राज्यों में एक साथ आरक्षण का अधिकार पाने का दावा नहीं कर सकता। पंकज कुमार की याचिका के मुताबिक उनका जन्म उन्नीस सौ चौहत्तर में हजारीबाग में हुआ था, जहां उनके पिता रहते थे। इस वक्त हजारीबाग अविभाजित इस बिहार का हिस्सा है, लेकिन बिहार पुनर्गठन अधिनियम 2000 के बाद बिहार का बंटवारा हो गया था, तो हजारीबाग जिला 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य बन चुका था। पंकज कुमार अनुसूचित जाति के थे, तो उन्हें झारखंड के सक्षम प्राधिकारी ने प्रमाण पत्र भी जारी किया था। 21 दिसंबर 1999 को उन्हें रांची के एक स्कूल में एससी के लिए आरक्षित पद पर सहायक शिक्षक नियुक्त किया गया था। तो राज्य का बंटवारा होने के बाद उन्हें झारखंड राज्य का विकल्प अपनाया। सहायक शिक्षक की नौकरी करते हुए उन्होंने एससी वर्ग में तीसरी नियुक्त सिविल सर्विस परीक्षा 2008 के लिए 2007 में निकले विज्ञापन संख्या 11 के जरिए आवेदन कर दिया था। तो पंकज ने आरंभिक और मुख्य परीक्षा भी पास कर ली थी, उनका इंटरव्यू भी हो गया था। फाइनल लिस्ट दो 2010 में निकाला गया था, जिसमें उन्हें एससी वर्ग की 17 नियुक्तियों में से पांचवा स्थान मिला था, लेकिन उनकी नियुक्ति रोक दी गई थी और 11 अगस्त 2010 को उन्हें निजी मेरिट के व्यक्तियों को नियुक्त कर दिया गया था। जब उन्हें मेरिट में अच्छा स्थान पाने के बावजूद नियुक्ति नहीं मिली तो उन्हें हाई कोर्ट की याचिका दाखिल की। हाई कोर्ट में राज्य सरकार ने दलील की कि वह नियुक्ति पाने के हकदार नहीं है, क्योंकि उनकी सर्विस बुक में स्थायी पता पटना दिया गया था, जो बिहार में है। हाई कोर्ट की एकल पीठ ने पंकज की याचिका स्वीकार करते हुए उन्हें नियुक्ति का आदेश दिया था, लेकिन राज्य सरकार ने आदेश को हाई कोर्ट की खंडपीठ में चुनौती दी और कहा पंकज हार गए थे। इसके बाद वह सुप्रीम कोर्ट गए थे। दूसरी याचिका पंद्रह सिपाहियों की थी। उन्हें 2004 की भर्ती विज्ञापन में एससी और एसटी और ओबीसी के आरक्षित वर्ग में नियुक्ति पाई गई थी। उन्हें उन लोगों ने तीन साल नौकरी करने के बाद उन्हें बर्खास्त कर दिया गया था। कहा गया था कि वे लोग बिहार के स्थायी निवासी हैं, उनकी जाति प्रमाण बिहार के सक्षम प्राधिकरण ने जारी किया था, इसलिए उन्हें झारखंड में आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।